शिवपरी के सौफ्ट्वेर इंजीनियर के साथ पूने की कमपनी ने की 21 लाख रुपे की धोकादड़ी शिवपरी शहर के रहने वाले एक सौफ्ट्वेर इंजीनियर के साथ 21 लाख की धोकादड़ी का मामला सामने आया है सौटवेयर इंजीनियर के सिक्षक बिता ने आज शुकरबार को इसकी शिकायत कोतवाली सहित स्पी से की है कोटवाली श्वेत्र के शिव शक्ती नगर के रहने वाले सिक्षक नगेंदर रगवंशी ने बताया कि उसका बेटा नितांत रगवंशी सौटफवेर इंजीनियर है जो दिल्ली में रहकर नौकरी कर रहा है वो कुस दिन पहले ही छुटी ले कर घर आया था सिक्षक ने बताया कि उसके बेटे ने पूने की एक सौफ्टवेर कमपनी को एक सौफ्टवेर ओजर किया था इस सौफ्टवेर को खरीदने के लिए उसके छोटी मोटी लेंदेन में क्रिजिट कार्ड और बैंक खाते का इस्तिमाल किया गया था लेकिन कमपनी की द्वारा उ पेटे के क्रेजिट कार्ड और बैंक खाते में पहले 19 लाग का लोन पास कराने के बाद राशी को बेटे के ही खाते में डाला गया फिर उस राशी को अलग अलग खातों में ट्रांस्फर कर दिया गया इसके तरीक दिया बेटे मैं मेरे बच्चे के साथ नितांत रगवन शी उसके साथ 121 लाग रुपे की बैंक इनके द्वारा ठगे की गई है और उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि बच्चे के खाते से दो लाग जो उसके जमा थे वो तो निकाली लिए गए बैंकों के द्वारा उन्होंने लोन के थूरो के तूरो के थूरो पईसा निकालके अपने खाते में यह पने बच्चे के बच्चे के डोकुमेंट्स पर लोन लिए फैसे पर नहीं कोशा परसों किसका प्रकार देने आया हूं वह बच्चे ने दिल्ली में शिकात कर दी है जादा नेरा रही है वह एक दो बैंक कोई बैंक जो होता है वह कागज देने के पहले लोन देने के पहले सत्रा प्रकार कागज लेता है यह ओटी देता है यह बच्चा शुपरी था यहीं होगा है पाइस डेंक के इसकी ब्रांच में वह दिल्ली में जॉब करता हैं डिली की ब्रांच करता है और तो